अमीरों की स्कीम मेरे हाथ लगी है। पच्चीस दिन में पैसा डबल।
पच्चीस दिन में पैसा डबल।
ये स्कीम सिर्फ आपके लिए है, ये स्कीम सबके लिए नहीं है। और अगर आप इस स्कीम में जल्दी से पैसे लगाएंगे तो 25 दिन में पैसे डबल, और जितना जल्दी आप पैसे लगाएंगे उतनी जल्दी पैसे double. Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. तो अभी जो मैंने ये थोड़ी देर पहले कुछ लाइंस बोली, तो मेरे को पता है ज़्यादातर जो मेरे व्यूअर्स हैं उनको ये सच नहीं लगेगा और ये किसी को भी सच नहीं लगेगा और ये सच मानने वाली बात भी नहीं है। तो फिर भी इंडिया में लाखों लोग ऐसे हैं जो कुछ इस तरह की स्कीम्स में अपने पैसे गंवा जाते हैं। तो आज हम जानेंगे कि ये स्कीम्स क्या होती हैं। तो इन टाइप की स्कीम्स को ponzi schemes बोलते हैं और ponzi schemes इंडिया में बहुत ही बेकार तरीके से प्रचलित है लोगों को पैसे डुबाने में। तो आखिरकार ये स्कीम्स होती क्या है? तो कोई भी चीज़ जिसमें आपको कहा जाए कि आपको कुछ पैसे लगाने हैं, जिसके बाद आपको एक्स नंबर ऑफ Investment करने पे एक्स नंबर ऑफ रिटर्न मिलेगा, पर आपको जब वो बिज़नेस समझाया जाए, पहली बात आपको समझ में नहीं आएगा और किसी को भी समझ में नहीं आएगा कि वो बिज़नेस पैसे कैसे बना रहे हैं। अम, याद है हेरा फेरी में जिसमें वो कहती थी कि मैं एक दूसरे पर्सन को देती हूँ पैसे जो कि 25 दिन में मेरे को पैसे डबल करके देते हैं, तो मैं आपको पैसे डबल करके देती हूँ, तो जिसका कोई लॉजिक नहीं था। सिमिलरली ऐसे कई और से स्कीम्स हैं जिसमें वो कहेंगे कि आप पैसे दो, हम आपके बदले में ये चीज़ खरीदेंगे और ये चीज़ बेच देंगे और उससे जो पैसे आएंगे उससे आपको रिटर्न्स मिलेंगे और रिटर्न्स बहुत ही चौंकाने वाले होंगे। तो जिस भी स्कीम में एक एक्स नंबर ऑफ़ Investment के साथ एक्स नंबर ऑफ़ रिटर्न होता है और उसमें कोई प्रोडक्ट और सर्विसेज डिफाइन नहीं होती हैं और एक्चुअली में उसमें कोई प्रोडक्ट एंड सर्विसेज होती ही नहीं है, उस तरह की स्कीम्स में जब नए तरह के लोग जुड़ते हैं और जो नए तरह के लोग से पैसे पुराने इन्वेस्टर्स को दिए जाते हैं, कुछ इसी तरह की कॉम्प्लेक्स स्कीम को ponzi schemes कहते हैं। तो ponzi schemes का नाम एक बहुत ही पुराने कॉन मैन Charles Ponzi के नाम पे रखा गया था, पर वो तब हिस्ट्री है, वो हिस्ट्री अभी पढ़ के अपने को कोई काम नहीं आएगा, पर अपने को काम जो आएगा वो अपने को ये जानना है कि इस तरह की कोई अगर स्कीम्स लाता है अपने सामने तो उससे हम लोग कैसे खुद को बचा सकते हैं। तो इस तरह की कोई स्कीम्स में पैसा इन्वेस्ट करने से पहले आपको कुछ रेड फ्लैग्स आइडेंटिफाई करने होंगे, कुछ ऐसे चीज़ें आइडेंटिफाई करनी होंगी जिससे आप ये स्टैब्लिश कर सको कि ये पर्टिकुलर स्कीम एक Ponzi स्कीम है या कोई तरह का Bluff चल रहा है। अरे रुको यार ज़रा सा, स्कीम के बारे में तो जानना है, स्कीम से बचना कैसा वो भी जानना है, पर लाइक तो कर दो और सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है।
तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला है एबनॉर्मल रिटर्न। तो अगर आपको कोई कहता है कि मैं मार्केट से भी ज़्यादा रिटर्न्स आपको दूंगा और मार्केट से सेफ रिटर्न्स में दूंगा, जिसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, पर आप मार्केट से बहुत ज़्यादा रिटर्न कमाओगे, हो सकता है दो गुना तीन गुना, तीस तीस चालीस चालीस परसेंट पचास पचास परसेंट साल के आप कमा सकते हो, वो भी अश्योर्ड। तो उस चीज़ को आइडेंटिफाई करना और वो एक बहुत बड़ा रेड फ्लैग है। तो दूसरा है बहुत ही ज़्यादा अश्योर्ड या गारंटीड रिटर्न्स और या तो रेगुलर रिटर्न्स। अगर कोई कहता है कि मैं आपको हर तीन महीने में पच्चीस तीस परसेंट दे रहा हूँ या हर महीने में दस परसेंट पंद्रह परसेंट तक आपको रिटर्न दूंगा, तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए कि दस से पंद्रह परसेंट रिटर्न हर महीने गारंटीड देना इतनी आसान बात नहीं है, पहली बात। और अगर वो इतने रिटर्न्स बना ही रहा है तो वो खुद के लिए बनाएगा, वो आपको बना के क्यों देगा। तो तीसरा है बहुत ही वेग बिजनेस मॉडल। तो इतना वाहियात प्रोडक्ट होगा, इतना ही गंदा प्रोडक्ट होगा जितना आपने कभी देखा नहीं होगा। मतलब उनके बिजनेस मॉडल कुछ भी होंगे, उनके प्रोडक्ट्स कुछ भी होंगे, उनके बिजनेस मॉडल से आपको रेवेन्यू का कुछ समझ में नहीं आएगा ये कमा कैसे रहे हैं। और उनके प्रोडक्ट से आपको ये भी नहीं पता चलेगा कि यार ये जो प्रोडक्ट है ये क्या पर्पस सॉल्व करते हैं। तो जब वो कोई पर्पस ही सॉल्व नहीं कर रहे, उस प्रोडक्ट को कोई ख़रीदेगा ही नहीं, उस सर्विस को कोई अवेल ही नहीं करेगा, तो कैसे पता चलेगा यार ये किस चीज़ के लिए है, किसके लिए है। और वो कुछ भी एक अगड़म तिगड़म बता के आपको पैसे इन्वेस्ट करवाना चाहेंगे। तो अगर आपको कोई भी वेग बिजनेस मॉडल दिखता है इस तरह के स्कीम्स में, तो वहाँ पे आपको अलर्ट हो जाना है। तो फिर एक पॉइंट आता है, यार ऐसा है ना कि जितने ज़्यादा लोगों को ऐड करोगे आप तो आपको उतने पैसे मिलेंगे, और एक बार ऐड कर लिया तो फिर ऐश ही ऐश है। तो जो चौथा पॉइंट है एडिंग मोर पीपल, वो आपको इंसिस्ट करेंगे कि आप अपने अंडर और लोगों को ज्वाइन करें, तो उनसे वो इस स्कीम्स में ज़्यादा Investment लाएंगे और अपना पर्पस जो कि उनको सॉल्व करना है, अपना उल्लू सीधा करने के लिए, जो कि अपना कमाई करने के लिए उनको ढेर सारे लोग चाहिए, बकरे चाहिए, तो वो बकरे आपसे ही खुजवाएंगे और आप उनको बकरे दोगे। तो कहीं पे भी ऐसा होना तो वहाँ पे बच जाना है और हाथ खड़े कर लेने हैं और दूर चले जाना है। तो फिर जो पांचवा पॉइंट है अपना कि वो कहेंगे तुरंत एक्ट करो, मतलब ये स्कीम सिर्फ दस दिनों के लिए है, ये स्कीम सिर्फ हफ्ते भर के लिए है, यार मैं जब चला जाऊंगा ना तो तुम इस स्कीम में इन्वेस्ट नहीं कर पाओगे। यार इन्वेस्ट करो अभी, जितने जल्दी इन्वेस्ट करोगे उतने जल्दी पैसे डबल होंगे या उतनी जल्दी ज़्यादा तुम्हें रिटर्न्स मिलेंगे। तो आपको जहाँ पे भी ऐसा लगे कि आपको प्रेशर किया जा रहा है उस चीज़ के लिए जिस चीज़ में आपको Investment करने का या तो मन नहीं है या तो हल्का सा वेग लग रहा है, तो उस चीज़ में आपको प्रेशराइज़ किया जा रहा है कि नहीं Investment करो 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 करो, तो भाई उस चीज़ में Investment मत करो। उसको पहले दूर जाके देखो, समझो क्या है क्या नहीं है, फिर देखा जाएगा Investment करनी है कि नहीं करनी है। पर ये एक बहुत बड़ा रेड फ्लैग है। और फिर जो छठा पॉइंट है ना, वो आपने पक्का नोटिस किया होगा, वो है सेल्फ क्रेडिबिलिटी। तो ये जो सेल्फ क्रेडिबिलिटी वाला पॉइंट है, ये आपको कैसे पता चलेगा? जब आप अलग-अलग वेबसाइट या एक्सटर्नल सोर्सेज से इसको पता करने की कोशिश करोगे कि ये चीज़ क्या है, क्या ये मॉडल काम कैसे करता है। अगर ऐसा ही है तो इंडिया में सारे लोग इस पर पैसा क्यों नहीं लगा देते, तो ये चल कैसे रहा है? तो उस चीज़ को जानने के लिए ना आपको बाहर एक्सटर्नल सर्चेस करने होंगे और वहाँ पे आपको रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन मिलेगी नहीं। तो ये क्या करेंगे, तो ये कहेंगे कि यार देखो हम ना कितने पैसे कमा के देते हैं, ये पकड़ के ले आएंगे किसी एक एक्टर को डेढ़ सौ रुपये में, और जिसमें से ये उनके पचास रुपये ओवर एक्टिंग के भी काटेंगे और कहेंगे ये देखो इसका पहले मंथ का चेक तीस लाख का है, दूसरे मंथ का चेक चालीस लाख का है, या कुछ ऐसे ऐसे करके वो कुछ ना कुछ बकरा बनाएंगे ही और खुद के बारे में बोस्ट करेंगे। एक भौकाल सी जो है आपका सेमिनार करवाएंगे, एक बहुत ही अच्छा सा ना आपको एक एटमॉस्फेयर एम्बियंस बना के देंगे जहाँ पे आपको लगेगा कि अरे यहाँ पे तो सभी रईस आते हैं। फिर आप भी सोचने लगोगे अरे मेरे को तो चाबी मिल गई है नोट छापने की। तो ऐसा नहीं है। अगर कोई भी आपको बुलाता है कोई एक सेमिनार्स में जहाँ पे बहुत लोग आ रहे हैं, अच्छे खासे लोग आ रहे हैं जो कि एकदम बन ठन के एकदम सूट बूट पहन के एकदम भौकाल झाड़ रहे हैं, जहाँ पे एकदम लग रहा है अरे यार यह यहीं से तो जो है जन्नत का रास्ता है, वो नहीं है, वो पैसे कमाने का रास्ता है। वहाँ पे जाओगे तो बर्बाद हो जाओगे, एकदम ख़त्म हो जाओगे। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है जो मैंने छः पॉइंट्स बोले, उनको ध्यान रखें। और अगर आप वो चीज़ में से ज़्यादातर चीज़ आप एक Ponzi scheme से रिलेट कर पाओगे, मैच कर पाओगे, तो अगर आपको ये सारी चीज़ें दिखती हैं तो मत इन्वेस्ट करो, छोड़ दो, निकल आओ, ठीक है। और यहीं पे हमारा आज का वीडियो ख़त्म होता है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।